Welcome dear students. Today topic is uses of isotopes, यानी हम जाके इस्तेमालात कि हम isotopes को कहाँ कहाँ और कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो isotopes are used in chemical, agriculture and medical research. तो isotopes को हम इस्तेमाल कर सकते हैं केमिकल यानी कीमियाई, एग्रीकल्चर ज़राअत एंड मेडिकल रिसर्च और मेडिकल की रिसर्च में। यानी कि केमिकल जो हम बना रहे हो या कोई केमिकल टेस्ट करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। हम इसको ज़राअत में यानी पौधों वगैरह पर इस्तेमाल कर सकते हैं कि पौधों के लिए कौन सा केमिकल किस तरह इस्तेमाल किया जाए ताकि उनकी पैदावार बढ़ाई जा सके। मेडिकल रिसर्च में कि नई नई दवाइयाँ बनाने के लिए या नए नए इलाज दरियाफ़्त करने के लिए हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर डायग्नोसिंग, डायग्नोसिंग मतलब तशख़ीस करना यानी मर्ज़ का मालूमात करना, एंड ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज़ और बीमारी का इलाज करना। पहली बड़ी चीज़ होती है बीमारी का मालूम करना कि बीमारी है क्या, फिर उसका इलाज। तो ये हम isotopes की मदद से कर सकते हैं। Isotopes ऑफ सर्टेन एलिमेंट, जो isotopes होते हैं मुख्तलिफ अनासर के, शो रेडियो एक्टिविटी, ये ज़ाहिर करते हैं ताबकारी को, या शुआरेज़ी भी कह सकते हैं आप इसको। वाइल अदर डू नॉट, जबकि दूसरे ये radioactive नहीं होते। Some uses of isotopes are given below. कुछ इस्तेमालात हम जाके नीचे दिए गए हैं। पहला, iodine 131 become concentrated in the thyroid gland and is used to as cure for goiter. यानी आयोडीन को जो है ये इसको हम इस्तेमाल करते हैं, ये बहुत ज़्यादा जब कंसनट्रेटेड हो जाता है, ये जब बहुत ज़्यादा मुर्तकिज़ होता है तो उसको हम थायराइड ग्लैंड में इस्तेमाल करते हैं। थायराइड ग्लैंड स्टूडेंट ये ग़ुदूद होते हैं हमारे अंदर। एंड यूज़ इज़ अ क्यूर, और इसको हम शिफा के लिए इस्तेमाल करते हैं यानी इलाज के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्यूर शिफा को कहा जाता है, यानी बीमारी से शिफायाब होना। फॉर गॉइटर, गॉइटर urdu में कहते हैं गुलड़ को, यानी जो आपके पास आपने अक्सर देखा होगा लोगों को जो यहाँ पर जिनकी जो नेक होती है ये थोड़ी उभरी हुई होती है, यहाँ पर ऐसा लगता है कोई यहाँ पर एक दाना सा निकला है, तो उसे गॉइटर कहते हैं। तो उसके इलाज के लिए हम इसे इस्तेमाल करते हैं आयोडीन को। Iodine 123 is used for brain imaging, यानी जब दिमाग का एक्सरे करना होता है तो हम उस मरीज़ को आयोडीन वो सिरप पिलाते हैं जिसमें आयोडीन 123 मौजूद हो, ताकि जो एक्सरे या एमआरआई है उसका इमेज अच्छा आ सके, साफ आ सके, ताकि पता लगे कि उसमें क्या डिफेक्ट है। ड्यूट्रियम डी यानी जो हाइड्रोजन, वो हाइड्रोजन जिसमें आपके पास एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन हो, उसे हम ड्यूट्रियम कहते हैं।
हैवी कार्बन यानी सी थर्टीन, इसमें न्यूट्रॉन की तादाद ज़्यादा होती है। Heavy nitrogen, heavy oxygen and heavy iodine are being use, इसको हम इस्तेमाल करते हैं एज ट्रेसर एलिमेंट, एक मालूमात के लिए इन बायोकेमिकल हयातियाती केमिकल्स में एंड फिजियोकेमिकल रिसर्च, और जो फिजियोकेमिकल की रिसर्च होती है उनमें to trace the path of element हम इसको इस्तेमाल करते हैं उस अनासर के रास्ते मालूम करने के लिए। टू डिफेक्ट और ऑब्स्ट्रक्टेड पार्ट के नुक्स कहाँ पर है या रुकावट कहाँ पर आ रही है, यानी आपके पास जो ड्यूट्रम हो गया, heavy carbon, heavy nitrogen, oxygen, heavy वगैरह, आयोडीन, इनको हम बायोलॉजी में इस्तेमाल करते हैं कि उसमें केमिकल्स वगैरह बनाने के लिए या उसकी मालूमात करने के लिए, जांचने के लिए, या फिजियोकेमिकल में हम इसको इस्तेमाल करते हैं कि भाई डिफेक्ट मालूम करने के लिए कि डिफेक्ट कहाँ पर है या ऑब्स्ट्रक्टेड पार्ट यानी कौन सी जगह पर रुकावट आ रही है। फिर radium radiation and cobalt sixty are used in the treatment of cancer and for diagnosis of tumour. तो ये रेडियम और कोबाल्ट है, इसको हम इस्तेमाल करते हैं कैंसर का इलाज करने के लिए और ट्यूमर यानी रसौली की तशख़ीस करने के लिए कि रसौली जिस्म के अंदर कहाँ मौजूद है, तो इसको हम इस्तेमाल करते हैं उसमें। फाइव सोडियम एंड ट्वेंटी फोर जो आपके पास isotopes है is used for the identification of blood circulation problem in patient, यानी जिस्म के अंदर जो खून की गर्दिश की बीमारियाँ होती हैं उसको मालूम करने के लिए हम सोडियम का इस्तेमाल करते हैं। Carbon fourteen is used to trace the path of carbon in photosynthesis, और कार्बन फोर्टीन को हम इस्तेमाल करते हैं ये देखने के लिए कि फोटोसिंथेसिस का जो रास्ता है वो कौन सा है, यानी किस तरीके से ज़ैद तालीफ़ का अमल हो रहा है इस पौधे के अंदर या कहाँ पर कम कहाँ पर ज़्यादा हो रहा है। Americium two forty one is used in smoke detector, यानी धुएं के निशानदेही करने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। It is use it is also use to determine where oil oil well should be drill, और इसको हम इसलिए भी इस्तेमाल करते हैं कि भाई कुआं कहाँ खोदा जाए, तेल कहाँ पर मौजूद है। नेक्स्ट आपने देखा होगा कि जैसे कहीं आग लगती है वहाँ पर अलार्म बजना स्टार्ट हो जाता है, तो वहाँ पर स्मोक डिटेक्टर लगाया जाता है, जो आपको यहाँ पर तस्वीर में नज़र भी आ रहा होगा, ये स्मोक डिटेक्टर ही है। तो जैसे धुआं जाता है तो वो बजना खुद शुरू हो जाता है, हमें पता लगता है यहाँ पर आग लगी है या कोई धुआं वगैरह है। और ये देखने के लिए कि ज़मीन के नीचे कहाँ पर तेल मौजूद है, तो उसके डिटेक्शन के लिए भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं। Californium 252 is used to measure the moisture content of soil in road construction, यानी जब हम रोड बना रहे होते हैं तो ऐसे ऐसे रोड जहाँ पर नीचे मिट्टी मिट्टी हो यानी सख्त साख्त ना हो, वहाँ पर रोड बनाना मुश्किल होता है। तो उस मिट्टी की नमी को नापने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं कि आया मिट्टी में नमी कितनी ज़्यादा है या कितनी कम है और कंस्ट्रक्शन रोड बनाने के लिए ये जगह मौजूद है या नहीं and building and construction. It is also used to inspect airplane luggage for hidden explosion. और इसको हम इस्तेमाल करते हैं इंस्पेक्ट देखने के लिए, तहकीक करने के लिए एयरप्लेन लगेज हवाई जहाज़ के सामान को फॉर हिडन एक्सप्लोजन, हिडन छुपे हुए एक्सप्लोजन धमाका खेज़ मवाद को। अक्सर अगर किसी ने जहाज़ में सफ़र किया होगा तो आपने देखा होगा कि एक पट्टी में से उस सामान को गुजारते हैं तो उस पट्टी में एक बॉक्स सा बना होता है, बॉक्स के अंदर सामान जब जाता है तो वहाँ पर सब कुछ स्क्रीन पर नज़र आ रहा होता है। तो इसको हम इस्तेमाल करते हैं इसमें कि भाई आया कोई धमाका खेज़ मवाद या कोई ऐसी चीज़ जो नुकसानदेह हो सामान में मौजूद तो नहीं है। Krypton 85 is used in electrical cloth washer to measure the dust and pollutants level. Krypton 85 जो इसको हम इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रॉन क्लॉथ वॉशर मतलब इलेक्ट्रिकल क्लॉथ वॉशर यानी कपड़े धोने की मशीन वगैरह में कि भाई इसमें कचरा और इसमें गर्द वगैरह कितना मौजूद है। तो स्टूडेंट्स हमने देखा मुख्तलिफ isotopes के मुख्तलिफ इस्तेमालात को। इसके अलावा और भी बहुत से इस्तेमालात हैं लेकिन इसमें इस सबक में पूरा कवर करना मुश्किल है। तो इंशाअल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे कंटिन्यू करेंगे इसको। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तो हमें ज़रूर याद रखिएगा, अपने कीमती राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।